बातुनी कच्छुआ किसी तालाब में एक बातुनी कच्छुआ रहता था तालाब के किनारे रहने वाले दो बगुलों से उसकी मित्रता थी एक बार बारिश ना होने के कारण उस काउं में भयंग कर आकाल पड़ गया फसले और नदी तालाब सूखने लगे सभी पशुपक्षी जान बचाने के लिए इधर उधर भागने लगे कच्छुआ और बगुलों ने भी दूसरी जगे जाने का फैसला किया परन्तु कच्छुआ उड़ नहीं सकता था अतह उसने एक तरकीव सोची बगुलों ने अपनी चोच में लकडी की डंडी के दोनों सिरे दबा लिये और कच्छुए ने लकडी को बीच में से अपने मूँ में दबा लिया चलने से पहले उसने कच्छुए को अच्छी तरह संचाया कि वे रस्ते में कुछ न बोले क्यूंकि वे जानते थे कि कच्छुआ बहुत बातुनी है अब तीनों आकाश में उड़ने लगे काफी दूर जाने के बाद जब वे एक गाओं के उपर से गुजर रहे थे तो गाओं वाले उन्हें देखकर खुशी से ताली बचाने लगे कच्छुआ खुशी में भूल गया कि उसे मूँ नहीं खोलना है उसने कुछ बोलने के लिए जैसे ही अपना मूँ खोला वह नीचे गिर गया और गिरते ही उसके प्राण निकल गए